Hello friends, this is Jyoti Verma. Today we will start uh, with philosophy, uh, unit first, point third. Last video में हमने पढ़ा था रिलेशन uh, क्या है फिलॉसफी का और शिक्षा का। उसमें मैंने आपको बहुत सी ऐसी चीज़ें बताई जिसमें कि प्राचीन प्राचीन काल में शिक्षा के क्या उद्देश्य हुआ करते थे, कैसे शिक्षा दी जाती थी, क्या क्या उनके करिकुलम में ऐड होता था, उसमें शिक्षा का दर्शन से क्या संबंध है और दर्शन का शिक्षा से क्या संबंध है, क्या क्या उसके प्रोस्पेक्टिव्स हैं, मैंने ये आपको लास्ट वीडियो में बताया। तो इसमें हम पढ़ेंगे third point, education as a liberal discipline and its interdisciplinary nature. यानी इसका मीनिंग है शिक्षा एक उदारवादी अनुशासन। अनुशासन के बिना तो कुछ होता ही नहीं है, शिक्षा तो सबसे बड़ा अनुशासन है, शिक्षा लेना। तो हम इस वीडियो में ये पढ़ेंगे कि शिक्षा जो है वो अनुशासन कैसे है और हमें शिक्षा का अनुशासन से क्या संबंध है। तो इसमें हम देखेंगे शिक्षा एक अनुशासन है। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि शिक्षा ही खुद एक अनुशासन है। इसे जानने के लिए अनुशासन का अर्थ समझना सबसे पहले आवश्यक है। तो यहाँ हम यहाँ हम अनुशासन के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे। यहाँ अनुशासन शब्द का अर्थ है अध्ययन, एक तरीके से अध्ययन करना अनुशासन शब्द का अर्थ है। तो अध्ययन करेंगे तभी हमें आ, कोई ज्ञान हासिल होगा, किसी किसी ज्ञान के बारे में या किसी टॉपिक के बारे में कोई कंटेंट हम जानेंगे। और ज्ञान लेने के लिए हमें आ, क्या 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 किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, क्या क्या हमें नीड्स होती हैं ज्ञान लेने के लिए। तो सबसे पहले हमारा डिसिप्लिन क्या है कि अगर हम डायरेक्ट नॉलेज ले रहे हैं, कहीं भी डायरेक्ट शिक्षा एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, अगर हम किसी स्कूल में जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें स्कूल वाले क्या प्रोवाइड कराएंगे, उनका एक डिसिप्लिन होता है कि हमें ये ये चीज़ें उन्हें प्रोवाइड करानी है। सबसे पहले वो हमें बुक्स प्रोवाइड कराएंगे, हमारी यूनिफॉर्म प्रोवाइड कराएंगे, हमारा फीस स्ट्रक्चर बताएंगे, हमारा करिकुलम बताएंगे पूरा, किस जिस क्लास में हम जा रहे हैं उसका एनवायरनमेंट कैसा है, इन चीज़ों के बारे में हमें नॉलेज मिलेगी, आपके क्लास टीचर के बारे में नॉलेज मिलेगी आपको। तो उसके अंदर सबसे पहले हम देखेंगे शिक्षा लेने के लिए हमें क्या चाहिए होता है। सबसे पहले एक विद्यार्थी होना चाहिए, एक शिक्षक होना चाहिए और आपका करिकुलम होना चाहिए। ये तीन चीज़ें तो बेसिक्स हैं। किसी भी विद्यालय में, किसी भी विश्वविद्यालय में, विश्वविद्यालय यानी जो कॉलेजेस होते हैं हमारे यूनिवर्सिटीज़ के, उसमें सबसे पहले जो हमें करिकुलम पढ़ाया जाता है वो खुद ही एक अनुशासन है। उन्होंने एक चीज़, एक करिकुलम बना रखा है, एक सिलेबस बना रखा है कि हमें ये चीज़ पढ़ानी है। सिलेबस हमारा होता है जो हमें क्लास में पढ़ना होता है किसी भी सब्जेक्ट को लेके। करिकुलम होता है जो पूरा हमारा examination, administration, education, exam hall, हमारी क्रिएटिविटीज़, एक्टिविटीज़, हमारा जो भी ओवरऑल होता है वो सारा का सारा अपने करिकुलम में ऐड होता है।
नेक्स्ट हम इसके पॉइंट्स को रीड करेंगे। पहला है अनुशासन पर दार्शनिक विचारधाराओं को गहरा प्रभाव। अनुशासन जो है उस पे हमारा जो दार्शनिक दार्शनिक हमारी जो विचारधारा है, यानी फिलोसफिकल जो हमारे थॉट्स है, फिलोसफी के थॉट्स हैं, उसका गहरा प्रभाव पड़ता है। सेकंड हम देखेंगे स्कूली अनुशासन कठोर नियंत्रण पर आधारित। स्कूली अनुशासन जो पहले के टाइम पर हुआ करते थे वो बहुत ही कठोर हुआ करते थे, नियंत्रित, हर चीज़ नियंत्रण में होता था कि आपको ये चीज़ करनी है, ये चीज़ नहीं करनी, उसी पर ये चीज़ें आधारित होती थी। पहले तो अनुशासन में आ, मारना भी अलाउ था, अब तो गवर्नमेंट ने ये अलाउ कर दिया है कि आप किसी स्टूडेंट को मार भी नहीं सकते। थर्ड थर्ड जो हमारा पॉइंट है वो सामाजिक, दार्शनिक तथा तत्कालीन विचारधारा, स्कूल अनुशासन विचारधाराओं पर आधारित। जो स्कूल का अनुशासन है वो वो दर्शन की जो विचारधाराएँ हैं उस पर आधारित है, हमारे समाज पर आधारित है। तो वो आ, हमारा जो अनुशासन हुआ करता था वो हमारे हमारे जो स्टूडेंट्स हुआ करते थे उस टाइम के, उनके सिचुएशन को देख के कि वो किस समाज से आ रहे हैं, किस आ, आ, किस तरीके की नॉलेज वो गेन कर रहे हैं, वो पढ़ने में अच्छे हैं या नहीं, उसके हिसाब से सारे आ, ऐसे अनुशासन बनाए जाते थे कि हमें ये चीज़ फॉलो करनी है और ये चीज़ फॉलो नहीं करनी है। सैनिक अनुशासन की भी व्यवस्था की गई। अब सैनिक अनुशासन में तो सबसे पहले इसमें डिसिप्लिन की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम कोई नई चीज़ सीख रहे हैं या किसी भी ऐसी सैनिक अनुशासन का मतलब है किसी भी हम मान लीजिए विश्वविद्यालयों में भी एनसीसी, नेवी ये चीज़ें प्रोवाइड कराई जाती हैं, तो उसमें तो सबसे पहले अनुशासन की ज़रूरत पड़ती है। बिना डिसिप्लिन के आप उस चीज़ को गेन ही नहीं कर सकते। नेक्स्ट हम देखेंगे थ्री पार्ट्स ऑफ डिसिप्लिन, यानी पार्ट्स क्या क्या होते हैं डिसिप्लिन के। तो इसमें थ्री पार्ट्स दे रखे हैं। दमनात्मक अनुशासन, मतलब इसके अंदर होता था कि दमनात्मक अनुशासन दमनवादी विचारधारा पर आधारित था, मतलब डांट डांट के मार के स्टूडेंट्स को पढ़ाना या फिर उनको फोर्सली कुछ अगर वो नहीं पढ़ना चाह रहे तो आप उसको उनको मार भी रहे हो, घर पे आपकी कंप्लेंट्स भी जा रही हैं, फोर्सली आप उनको वो शिक्षा हासिल करवा रहे हो, भले ही उसका उसमें इंटरेस्ट नहीं है। नेक्स्ट है हमारा स्वेच्छाधारी शासन की ओर संकेत करना, मतलब स्वेच्छाधारी शासन एक तरीके से ऐसा होना चाहिए कि उस शासन को कोई तोड़ ना सके। थर्ड है हमारा बालक को किसी भी प्रकार की स्वतंत्रता ना मिलना। बालक को उस टाइम पर दमनात्मक अनुशासन के अंदर किसी भी प्रकार की स्वतंत्रता नहीं दी जाती थी कि वो कहीं आ जा सके बाहर या अपने हिसाब से कोई बुक बुक पढ़ सके या कुछ भी ऐसा है, आ, उसको कुछ और कोई और बुक्स में इंटरेस्ट है वो भी वो नहीं पढ़ सकता, उसको सिर्फ करिकुलम ही पढ़ना है। नेक्स्ट है दमनात्मक अनुशासन मारपीट तथा भय पर आधारित। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ही था कि मारपीट भी होती थी पहले बच्चों के साथ, कोई होमवर्क नहीं कंप्लीट करके लाया या बच्चे ने कोई गलती कर दी आ, या कोई कोई भी उससे गलती ऐसी हो जाती है तो एक भय का वहाँ पर पर्यावरण एक तरीके से जो वहाँ का होता था वो भय का होता था। बच्चों को डांट कर रखा जाता था कि जो अनुशासन उन्होंने बनाया है वो उसी के हिसाब से चले। नेक्स्ट है हमारा प्रभावात्मक अनुशासन। तो इसमें फ़र्स्ट है प्रभाव प्रभावात्मक अनुशासन आदर्शवादी दर्शन पर आधारित। आदर्शवादी दर्शन क्या? आदर्शवादी दर्शन का मतलब है भगवान में विश्वास जो करता है वो आदर्शवाद को फॉलो करता है। जैसे हमारे महात्मा गांधी थे रविन्द्रनाथ टैगोर थे, बहुत से ऐसे रविन्द्रनाथ टैगोर प्रकृतिवाद को भी फॉलो करते थे। तो उन्होंने आदर्श वालों को, आदर्शवाद को कम फॉलो किया और प्रकृतिवाद को ज़्यादा फॉलो किया। तो ये कुछ इनके एग्जाम्पल्स थे। सेकंड है बालक के व्यवहार में शिक्षक के व्यक्तित्व का प्रभाव। बालक का जो व्यवहार है उसमें शिक्षक का भी एक व्यक्तित्व का प्रभाव पड़ता है। जो टीचर की पर्सनैलिटी है, टीचर का बोलने का तरीका, टीचर का समझाने का तरीका, टीचर की ड्रेसिंग सेंस, इन चीज़ों का भी प्रभाव बच्चों के आदर्शों पर पड़ता है। नेक्स्ट है हमारा आत्म अनुशासन विकसित की जाए। तो आत्म अनुशासन की वो अपने अंदर से ही उनके अंदर डिसिप्लिन की भावना हो कि हमें इस डिसिप्लिन को फॉलो करना है, इसे तोड़ना नहीं है। ये चीज़ें हमारे खुद के लिए ही अच्छी हैं, हमारे खुद के बिहेवियर में ही ये हेल्प करती हैं। नेक्स्ट है हमारा मारपीट से नहीं, प्रेम से मन की जीत। मतलब मारपीट जैसे हमने पहले वाले दमनात्मक अनुशासन में पढ़ा कि वो मारपीट तथा भय का भी पर भय पर आधारित था तो इसके अंदर मारपीट को बढ़ावा नहीं दिया गया, मारपीट को कंट्रोल किया गया, प्रेम से मन की जीत। उन्होंने बोला कि आपको अगर मारपीट से जो बच्चा नहीं सुधर रहा है वो प्यार से सुधरेगा, लेकिन वो सुधरेगा ज़रूर। नेक्स्ट है हमारा मुक्तायात्मक अनुशासन। इसके अंदर फ़र्स्ट पॉइंट है हमारा मुक्तायात्मक अनुशासन प्रकृतिवादी दर्शन पर आधारित है। प्रकृतिवादी दर्शन जाने में जैसे मैंने आपको बताया कि जो हमारे फिलोसोफर थे रविन्द्रनाथ टैगोर, वो प्रकृतिवाद को फॉलो करते थे। उनका मानना था कि बच्चे चार दीवारी में नहीं पढ़ सकते, उनको प्रकृति के प्रकृति के बीच पढ़ाना है। जैसे पेड़ों के नीचे क्लास लगाना, अपनी, अपने समाज के बारे में जागरूक करना, बच्चों को अवेयर करना, प्रकृति के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज देना। पाठ्यक्रम ही ज़रूरी नहीं है बच्चे के लिए कि वो सिर्फ उनको किताबी नॉलेज ही मिले। नेक्स्ट है हमारा मुक्तायात्मक अनुशासन। मुक्तायात्मक अनुशासन प्रकृतिवादी दर्शन पर आधारित है। प्रकृतिवादी दर्शन मतलब हमें बच्चों को चार दीवारी के अंदर नहीं पढ़ाना, हमें भल, हम भले ही बच्चों को बहुत सारी फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, लेकिन अगर हम उनसे उनसे पर्यावरण का, पर्यावरण को उन्हें जागरूक नहीं कराते, पर्यावरण से नहीं जोड़ते उन्हें या उन्हें प्रकृति से नहीं जोड़ते, तो हमारी शिक्षा का शिक्षा का कोई वैल्यू नहीं है, शिक्षा का कोई मतलब नहीं है उनको देने का। तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे वो प्रकृतिवाद के फॉलोवर थे। नेक्स्ट है हमारा बालक की स्वाभाविक अच्छाई में विश्वास किया जाए। मतलब जो उसका स्वभाव है, जो उसकी अच्छाई है, उसमें विश्वास किया जाए। आप उसको आर्टिफिशियल बनाने की कोशिश ना करें कि वो आ, उसके अंदर वो फील नहीं भी आ रहा है कि आ, तो भी वो उसको फॉलो करता रहे। वो किसी चीज़ के लिए कंफर्टेबल नहीं है फिर भी वो उसको फॉलो करता रहे। नेक्स्ट है हमारा विकास के लिए पूर्व स्वतंत्रता। पूर्व स्वतंत्रता मतलब उसके ऑल ओवर डेवलपमेंट के लिए उसे पूरी छूट मिलनी चाहिए। वो जो करना चाहता है, जैसे अगर वो आर्ट्स में अच्छा है, आर्ट वगैरह बनाना उसको अच्छा लगता है, ड्राइंग अच्छी लगती है, पेंटिंग अच्छी लगती है, सिंगिंग अच्छी लगती है, डांसिंग अच्छी लगती है, तो उसको वो करने दिया जाए। ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसको करिकुलम ही पढ़ाए जा रहे हैं, शिक्षा ही दिए जा रहे हैं, लेकिन उसका कोई इंटरेस्ट है ही नहीं उसमें, तो वो ना उसमें आगे बढ़ पाएगा, ना वो जो चाहता है उसमें आगे बढ़ पाएगा। नेक्स्ट है आपका नैतिक, नैतिकता की सुंदरता फूलों की भांति है। तो मतलब नैतिकता जो है वो मॉरलिटी जो हमारी है वो फूलों की भांति सुंदर है, उसमें सौंदर्य है। नेक्स्ट है स्वतंत्रता पूर्ण आत्माभिव्यक्ति यानी सेल्फ एक्सप्रेशन। तो उसके अंदर स्वतंत्रता होनी चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए, आत्मविभक्ति होनी चाहिए कि वो बच्चा अपने मन से कोई चीज़ डिसाइड करके कर सके, उसको डर ना हो इस चीज़ का कि आपको कोई वो चीज़ करने नहीं देगा या रोक लगाई जाएगी उसके लिए। तो यहाँ हमारा ये टॉपिक ख़त्म होता है, शिक्षा एवं उदारवादी अनुशासन यानी लिबरल डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन मैंने आपको तीन तरीके की बताई, जिसमें मैंने आपको कुछ सब पॉइंट्स भी बताए। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you.